जहलावाड जिले में वाहनों पर स्टंट करते हुए रील बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करने का जुनून युवाओं पर हावी होता जा रहा है इसी तरह वाहनों से स्टंट कर रील बनाने के जुनून में लापरवाही पूर्वक गाड़ी चलाकर मानव जीवन को संकट में डालने के एक आरोपी यूवक के कुछ वीडियो पुलिस तक पहुँचे इसके बाद पुलिस ने त्वरित कारवाई कर आरोपी यूवक जालावाड निवासी इसमाईल चौधरी को गिरफतार कर लिया वहीं जालावाड कोतवाली धाना पुलिस की टीम ने स्टंट में प्रयूक्त थार जीप भी जब्त कर ली है मैं मेरी थार से इस्टंट कर रहा था रोड बर तो लोगों के दूर घटना हो जाती है उनके लग जाती है मेरे लग जाती तो मैं आगे से यह सी गलती नहीं गरूँआ माफी जाता हूँगा इसमें जो इंस्टाग्राम सोशल मेडिया प्लेटफोर्म है उस पर इसमाईल चोधरी नामक यूग ने इस तरह की वीडियो जपरोड किये जिसमें भी थार गाड़ी में विबिन परकार के स्टंट कर रहे है जिससे कि उनकी जान को भी खतरा हो सकता है और बाकी जो लोग पर अपने वहान चलाते हैं पैदल चलते हैं उनके भी जान को खतरा हो सकता है इस पर इस मामले को पुलिस ने संज्यान लेते हुए इस पर धारों में मुकदमा दर्ज किया गया और उसी में इस आरोपी को और ग्रफतार किया गया और जो इसमें ठार जीप इसमाल हुई है इन रिल्स को बनाने में उसको भी पुलिस के द्वारा जब्त किया गए आगे मैम इसमें किस तरीक है और आप मेसेज देने क्योंकि आप सबी लोग भी देखते होंगे कि सोसल मीडिया का क्रेज इतना नवयोकों के बीच में है कि वे अजीब अजीब परकार के रिल्स बनाते हैं जिससे ना वे कोई सेफटी का ध्यान रखते हैं उससे उनकी जान को भी खत्रा होता है और अन्य रहागीरों की जान को भी खत्रा होता है और बहुत बार ऐसे एसली लिरिल्स बना कर भी सोचल मीडिया पर डाली जाती है इस पर मेरे सभी यू आउर से यही अपील है कि आप इस तरह की कोई भी कृत्य मत कीजिए सोचल मीडिया पर संपून राज़तान पुलिस की नजर बनी रहती है और ऐसा कोई भी मामला संग्यान में आने पर पुलिस के दुआरा इसमें कठोल कारवाई या काम में लाई जाती है